हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सीआरपीएफ ट्रेड सफाई कर्मचारी के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज क्वेश्चंस कराने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो का चौथा पार्ट है। दोस्तों, अगर आपने इससे पहली वीडियोज़ को अभी तक नहीं देखा है तो आप उन सभी वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। मैंने उन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर जाकर प्लेलिस्ट के जरिए भी आप उन सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो दोस्तों, बने रहिए हमारी वीडियो के साथ। दोस्तों, वीडियो को एक बार लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर अभी तक नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको ट्रेड सफाई कर्मचारी से रिलेटेड सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन जल्द से जल्द उपलब्ध करा दी जाती है। मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप आसानी से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से माइक्रोफाइबर क्लॉथ विकल्प का चयन करें। दोस्तों, इसमें आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसमें से आपको पूछा गया माइक्रोफाइबर क्लॉथ विकल्प का चयन करने के लिए। तो दोस्तों, अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो हमें बताएं कमेंट के जरिए कि इसमें माइक्रोफाइबर क्लॉथ कौन सा है, तो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, microfibre cloth duster, sorry microfibre cloth जो है ये हमारा ऑप्शन ए में दिया गया है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, माइक्रोफाइबर क्लॉथ जो है ये कितने प्रकार के होते हैं ये भी हमें कमेंट के जरिए बताएं, और ये माइक्रोफाइबर कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ कहाँ इनका इस्तेमाल किया जाता है, ये भी आप हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने हमारे सीआरपीएफ ट्रेड्समैन या सॉरी सफाई कर्मचारी ट्रेड सफाई कर्मचारी ट्रेड से रिलेटेड जितने भी सफाई टूल्स होते हैं उनसे रिलेटेड वीडियोज़ को अभी तक नहीं देखा है तो आप हमारी उस सफाई कर्मचारी टूल्स वाली वीडियोज़ को एक बार ज़रूर देखें, क्योंकि वो आपके रिटर्न एग्जाम और ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जिन बच्चों ने हमारी टूल्स वाली वीडियोज़ को देखा वो सभी बच्चे इस वीडियो का आंसर बिल्कुल करेक्ट करेक्ट दे पाएंगे। अभी जिन बच्चों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा तो आप उस वीडियो को पहले देखें और फिर इस वीडियो को बाद में आकर जरूर देखें, फिर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि आप सभी क्वेश्चन का आंसर फटाक से देते जाओगे। ये एमसीक्यू आपकी इसीलिए स्टार्ट की गई है कि ताका, ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके, आप ट्रेड टेस्ट में कुछ भी भूल ना पाओ। तो देख लेते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा जो माइक्रोफाइबर क्लॉथ है, तो इसमें आपका राइट आंसर ऑप्शन ए में दिया गया है। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से पेपर टॉवल विकल्प का चयन करें। दोस्तों, अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, paper towel cloth जो होता है ये हमारा ऑप्शन ए में दिया गया है। दोस्तों, मैं आप सभी से बस यही कहना चाहूँगा, एक बार आप टूल्स वाली वीडियोज़ को जरूर देखें, क्योंकि उसमें आपको सभी टूल्स को अच्छे से समझा दिया गया है। उसके बाद इस वीडियो को देखोगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से विकल्पों में से वेट मॉप का चयन करें। दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर बताना होगा, तो इस वेट मॉप इसमें कौन सा है, किस विकल्प में दिया गया है, तो इसका राइट आंसर बताइए हमें कमेंट के जरिए। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो इसको दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो हमारा वेट मॉप दिया गया है वो आपको ऑप्शन डी में दिया गया है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से डिश वॉशिंग लिक्विड विकल्प का चयन करें। तो दोस्तों इसमें डिश वॉशिंग लिक्विड किस ऑप्शन में दिया गया है वो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में आपका डिश वॉशिंग लिक्विड दिया जाता है। तो इसका इस्तेमाल कहाँ होता है वो भी आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ। हमारा वेट मॉप का इस्तेमाल कहाँ होता है वो भी हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ। और हमारा मतलब कि <clears throat> microfibre cloth का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है और ये माइक्रोफाइबर क्लॉथ कितने प्रकार के होते हैं, ये सभी हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से स्टील वूल विकल्प का चयन करें। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्टील वूल विकल्प जो दिया गया है वो ऑप्शन सी में आपका दिया गया है। दोस्तों अगर सॉरी <clears throat> ये स्टील वूल का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये हमें आप कमेंट के जरिए बताइए। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से वैक्यूम क्लीनर विकल्प का चयन करें। तो दोस्तों इसमें क्या पूछा गया आ, आपका इसमें पूछा गया वैक्यूम क्लीनर, तो इस किस ऑप्शन में दिया गया है वो हमें आप कमेंट के जरिए जरूर बताएँ इसका राइट आंसर। देख लेते हैं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी में आपका वैक्यूम क्लीनर दिया गया है। दोस्तों वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ। अगर आपको नहीं पता तो आप हमारी टूल्स वाली वीडियोज़ को एक बार देखिए, आपको उस वीडियोज़ में सभी टूल्स के बारे में अच्छे से समझा दिया गया है कि किस टूल्स का इस्तेमाल सफाई कर्मचारी कहां पर करता है। अगर आपको पता है तो इसका वैक्यूम क्लीनर का इस्तेमाल हमें कमेंट में जरूर बताएं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से फर्दर डस्टर का चयन करें। तो दोस्तों इसमें फर्दर डस्टर कौन सा है और ये फर्दर डस्टर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। अगर जिसको किसी को भी इसका राइट आंसर पता है वो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी में आपका फर्दर डस्टर दिया गया है। दोस्तों फर्दर डस्टर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये आप हमें बता सकते हैं कमेंट के जरिए। अगर आपको नहीं पता तो प्लीज़ मैं आपसे बस यही रिकमेंडेड करूंगा कि आप एक बार टूल्स वाली वीडियोज़ को जरूर देखें। टूल्स वाली वीडियो का मैंने लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, तो आप एक बार उसे जरूर देखें, क्योंकि ये टूल्स सफाई कर्मचारी के सबसे बड़े हथियार होते हैं और सफाई कर्मचारी इन्हीं के ऊपर अपना सभी कार्य को करते हैं। तो एक बार टूल्स वाली वीडियो को देखें, क्योंकि ये आपके रिटन एग्जाम और ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है, या फिर आप हमारे Education person यूट्यूब चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट के जरिए भी उसे आप देख सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से बैकेट विकल्प का चयन करें। तो दोस्तों इसमें आपका बैकेट पूछा गया कि बैकेट जो है वो किस ऑप्शन में दिया गया है। तो आप हमें बताइए कि किस ऑप्शन में बकेट दिया गया है और इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, वो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बकेट। बकेट का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है ये कमेंट के जरिए बताएं। अगर जिनको नहीं पता तो वो टूल्स वाली वीडियो को एक बार जरूर देखें। और दोस्तों इसमें आपको ऑप्शन ए और बी और सी ये भी आपके दिए गए हैं, इनका नाम बताइए आप हमें, इनका नाम क्या है और इनका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है, ये भी आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से यह बताएं कि यह किससे संबंधित है। इसमें पूछा गया है कि ये जो नीचे आपके सभी टूल्स दिए गए हैं ये किस चीज़ से संबंध रखते हैं, ये आपको बताना है। तो इसमें आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए सफाई करने में, ऑप्शन बी कपड़ा धुलाई करने में, ऑप्शन सी खाना बनाने में, या फिर ऑप्शन डी इन सभी में इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो बताइए दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो दोस्तों जिसको भी इसका राइट आंसर पता वो हमें कमेंट के जरिए एक बार जरूर बताएं। तो देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सफाई करने में इन सभी टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसका प्रयोग टॉयलेट बाउल को साफ करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इसमें आपको चार विकल्प दिए गए हैं, उसमें से आपको बताना है कि टॉयलेट बाउल को साफ करने के लिए इन विकल्पों में से किस विकल्प का इस्तेमाल किया जाता है। तो बताइए दोस्तों, अगर आपको इसका राइट आंसर पता है कि टॉयलेट बाउल को किससे साफ किया जाता है तो आप हमें बताइए इसका राइट आंसर। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, इस ब्रश का इस्तेमाल हम टॉयलेट बाउल को साफ करने के लिए करते हैं। दोस्तों इस ब्रश का नाम क्या है, आप हमें कमेंट में बताएं कि इस ब्रश को क्या बोलते हैं, क्या इस ब्रश का नाम है। और बाकी जो ये हमारे ब्रश हैं बाकी इनका नाम बताइए और इनका यूज करने का बताइए कि इनको कहाँ यूज किया जाता है, कैसे यूज किया जाता है। अगर आपको इनके बारे में नहीं था, नहीं पता तो प्लीज़ एक बार टूल्स वाली वीडियो को ज़रूर देखें। उस वीडियो में सब कुछ एकदम अच्छे तरीके से आपको क्लियर करा दिया गया है कि इन सब का इस्तेमाल कहाँ कराया जाता है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टॉयलेट बाउल को क्लीन करने के लिए इस ब्रश का इस्तेमाल किया जाता है और इस ब्रश का नाम आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में ट्रेस बैग है। तो ट्रेस बैग क्या होता है ये भी आप हमें कमेंट में बताएं या फिर टूल्स वाली वीडियो को देखें। और ट्रेस बैग किस विकल्प में दिया गया है इसका राइट आंसर आप हमें बताइए। तो देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी में आपका ट्रेस बैग दिया गया है और इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है ये आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से स्क्वीजी विकल्प का चयन करें। तो दोस्तों इसमें से स्क्वीजी जो है इनमें से किस विकल्प में दिया गया है वो आप हमें जरूर बताएं। देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर, अगर आपको पता है तो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देख लेते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में आपका स्क्वीजी दिया गया है और इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है वो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। और ये जो बाकी के दो टूल्स हैं इनका नाम क्या है और इनका इस्तेमाल क्या है वो भी आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन।
दोस्तों, जिसने भी हमारे Education person यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। तो देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में फ्लोर वाइपर है? दोस्तों, इसका तो सबको पता होगा राइट आंसर, तो हमें कमेंट में बताएँ इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी में आपका फ्लोर वाइपर दिया गया है। तो इसका बारे में हमें जरूर बताएँ कि ये इसका नाम क्या है और इसका मतलब कि यूज कहाँ किया जाता है। इसके बारे में तो मैंने आपको बता दिया है कि इसका नाम क्या है, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको शिक्के जी बोलते हैं। इसका इस्तेमाल क्या कर किया, किसके लिए किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल आप हमें बताइएगा किसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, इसमें से फ्लोर वाइपर है आपके ऑप्शन सी में दिया गया, तो इस, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में धूल साफ करने का उपकरण डस्ट मोप दिया गया है? तो डस्ट मोप किसमें दिया गया है, कौन से विकल्प में दिया गया है? तो इसमें हमें राइट आंसर जरूर टिक करें कि किस विकल्प में आपका डस्ट मोप दिया गया है। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए में आपका डस्ट मोप दिया गया है। डस्ट मोप का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है वो आप हमें जरूर बताएँ कमेंट के जरिए। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में रबड़ ग्लव्स हैं? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, आपको बताएँ कि रबड़ के ग्लव्स इसमें से किस ऑप्शन में दिए गए हैं। देखते हैं दोस्तों अगला इसका राइट आंसर। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में आपके रबड़ ग्लव्स दिए गए हैं। और रबड़ ग्लव्स का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है वो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएँ, और इन सभी का इस्तेमाल भी आप हमें कमेंट में ही बताएँ कि इस ग्लव्स को क्या बोलते हैं, किसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में क्लीनिंग ग्लव्स है? तो दोस्तों, ये तो आप बता ही सकते हो आप, सिंपल सी बात है, क्योंकि दो प्रकार के ग्लव्स दिए गए हैं इस क्वेश्चन में। एक जो एक प्रकार का ग्लव्स मैंने आपको बता दिया कि ये ग्लव्स है, और दूसरा जो पूछा गया है ये क्लीनिंग ग्लव्स। तो इसमें राइट आंसर जो होगा आप ऑप्शन सी आपका हो जाएगा क्लीनिंग ग्लव्स। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए सभी उपकरणों को किसके लिए उपयोग में लाया जाता है? तो दोस्तों, आपके ये सभी उपकरण दिए गए हैं और इसमें पूछा गया है कि इन उपकरणों का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है। ये सभी उपकरण हैं और इनका इस्तेमाल किसके लिए जाता है, किसके लिए किया जाता है। आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, ऑप्शन ए रूम साफ करने में, ऑप्शन बी बाथरूम को साफ करने में, ऑप्शन सी टॉयलेट को साफ करने में, या फिर ऑप्शन डी ऊपर के सभी, मतलब कि इन सभी को साफ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हमें एक बार जरूर बताएँ। तो दोस्तों, देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इन सभी को साफ करने में इन सभी टूल्स का इस्तेमाल या फिर उपकरणों का इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में, किस विकल्प में स्टेप लेदर है? तो इसमें आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें बताना होगा आपके स्टेप लेदर किस ऑप्शन में दिया गया है। देखते हैं दोस्तों अगला इसका राइट आंसर, जिसको भी पता है वो हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में आपको स्टेप लेदर दिया गया है। दोस्तों स्टेप लेदर का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है वो आप हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। और इन सभी टूल्स का नाम हमें ज़रूर बताएं कि इन सभी टूल्स का नाम क्या है और इन सभी का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। एक बार लेदर के बारे में हमें ज़रूर बताएं कि लेदर का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है। देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में स्क्रबर पैड है? तो इसमें आपके चार ऑप्शंस दिए गए हैं और इसमें से बताना होगा कि इस चार ऑप्शंस में से स्क्रबर पैड कौन सा है। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी में आपका स्क्रबर पैड दिया गया है। दोस्तों स्क्रबर पैड का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है वो आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। और जिसको भी नहीं पता है कि स्क्रबर पैड का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है तो वो प्लीज़ एक बार हमारी टूल्स वाली वीडियो को जरूर देखें, उसके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि सफाई कर्मचारी के जितने भी उपकरण होते हैं उसको किसी भी उपकरण में डाउट है तो वो हमें कमेंट के जरिए भी पूछ सकता है और आप हमारी टूल्स वाली वीडियो को देख सकते हैं तो सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, जो कि आपकी ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि ट्रेड टेस्ट में आपको सभी उपकरण दिए जाएंगे और उसके बारे में पूछा जाएगा किस उपकरण का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा। तो प्लीज़ एक बार उन सभी के लिए हमारी उस टूल्स वाली वीडियो को देखिए। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस विकल्प में फ्लोर लिक्विड है? तो इसमें पूछा गया फ्लोर लिक्विड जिससे हम फ्लोर की सफाई करते हैं वो लिक्विड किस ऑप्शन में दिया गया है, तो उस विकल्प का चयन करें। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी में आपका फ्लोर लिक्विड दिया गया है, मतलब केमिकल जो होते हैं, क्लीनिंग केमिकल जो दिया गया है वो आपका फ्लोर <clears throat> liquid मतलब कि क्लीनिंग केमिकल आपके ऑप्शन सी में दिया गया है। और ये जो आपका ऑप्शन डी है ये किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये कौन सा केमिकल है, ये आप हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर आपने क्लीनिंग केमिकल्स के बारे में अभी तक हमारी वीडियोस को नहीं देखा तो आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर सभी प्रकार के क्लीनिंग केमिकल्स के बारे में सभी वीडियोज अपलोड कर दी गई हैं, जिनकी जानकारी आपको बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। उन वीडियोज़ को एक बार ज़रूर देखें क्योंकि आपके ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली हैं वो वीडियोज़, क्योंकि जो आप, जब आपका ट्रेड टेस्ट होगा या फिर रिटन एग्जाम होगा उनमें सभी प्रकार के क्लीनिंग केमिकल से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ एक बार क्लीनिंग केमिकल से रिलेटेड हमारी वीडियोज़ को देखें। उन सभी वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Education person को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अब सभी अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आपने CRPF paramedical staff trade सफाई कर्मचारी जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसको अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ उसको ज्वाइन कर लीजिए। उसमें आपको सभी प्रकार की क्विज, पीडीएफ, वीडियो रिलेटेड या जो भी जानकारी होती है आपको जल्द से जल्द अवेलेबल करा दी जाती है। मिलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में।